नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों, energy audit instruments, एनर्जी के ऑडिटिंग के टाइम कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं जो कि हमारे उपयोग किए जाते हैं, आज हम इन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, यह क्वेश्चन अक्सर हमारे एग्जाम में पूछा जाता है, परीक्षा में अक्सर हम देखेंगे, लास्ट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर यदि देखते हैं तो हमें Energy audit instruments का क्वेश्चन है जो कि राइट शॉर्ट नोट्स में या वैसे आपको मिल सकता है। तो आज हम जानेंगे Energy audit instruments कौन-कौन से होते हैं और किस-किस काम के लिए उपयोग किए जाते हैं। तो दोस्तों, जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक भी करें। तो Energy audit instruments, तो इसमें हम एनर्जी ऑडिटिंग की बात करें तो ऑडिटिंग वैसे कि सभी जगहों पे होता है, हमारा हर एक चीज में अकाउंट का भी ऑडिट होता है, एनर्जी का भी ऑडिट होता है। तो Energy audit जो है, energy audit is a analysis of energy use and consumption. Means जो एनर्जी ऑडिटिंग है, इसमें हम एनर्जी के उपयोग और खपत के बारे में क्या करते हैं, ऑडिटिंग करते हैं कि मान लो मंथली यदि हम ऑडिट करते हैं या ईयरली ऑडिट करते हैं तो एक ईयर में कितनी एनर्जी है जो कि जनरेट हो रही है और कितनी एनर्जी का कंजप्शन हुआ है, खपत हुआ है। तो मींस एनर्जी जो ऑडिट है यह एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जो कि गवर्नमेंट करवाती है। सभी जगहों पे जितने भी हम पावर सेक्टर्स देखें, हर सेक्टर में ऑडिटिंग होती है और वो डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में ऑडिटिंग होती है। लेकिन यहाँ पे जो बात हो रही है वो है हमारी ऊर्जा का ऑडिट। तो for accurate identifications of energy losses और estimations we use some of the important instrument during in energy audit. Means accurate identification of energy losses. Actual में हमारी एनर्जी जो हम क्रिएट करते हैं, एनर्जी उत्पन्न करते हैं, चाहे इलेक्ट्रिकल एनर्जी की बात करें चाहे अदर्स एनर्जी की बात करें, एनर्जी कितनी लॉस हो रही है, इसका एस्टिमेशन कितना यूज हो रहा है, इसके लिए कुछ महत्वपूर्ण इंस्ट्रूमेंट हैं जो कि Energy audit में उपयोग किए जाते हैं। There are several instrument used in energy audit. All the instrument, all the energy audit instrument are classified into two category, जिसमें यह सभी ऑडिटिंग इंस्ट्रूमेंट हैं जो कि दो कैटेगरी में रखे गए हैं, जिसमें एक आपकी मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट्स है जिसके अंदर pressure gauge, temperature and flow measurement आता है। दूसरे हैं आपके इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट जिसमें हम current, voltage, power and frequency को मेजर करते हैं। तो आइए अब हम सबसे पहले देखेंगे मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट। मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट के अंदर आपका प्रेशर गेज, जैसे कि आप जाते हैं प्रेशर गेज का उपयोग है प्रेशर को मेजर करना। आप मान लो एयर कंडीशनिंग की ही बात कर रहे हैं, एसी की बात कर रहे हैं, तो कितना प्रेशर है आपका, या प्रेशर गेज का जो काम है प्रेशर को मेजर करना है। तो प्रेशर गेज में हम बर्डन टिप प्रेशर गेज का भी यूज करते हैं, मैनोमीटर्स का भी यूज करते हैं या डायफ्राम का भी यूज किया जाता है। ये तीन जो इंस्ट्रूमेंट है इनका हम बेसिकली उपयोग करते हैं प्रेशर को मापने के लिए। सेकंड है आपका मैकेनिकल में थर्मामीटर। अब थर्मामीटर्स के बारे में आप सभी जानते हैं कि हम टेम्परेचर को मेजर करने के लिए थर्मामीटर का यूज करते हैं, जिसमें एक ग्लास की ट्यूब होती है तो उसके अंदर मरकरी फिल होती है और मरकरी का जो लेवल है हीट को एब्जॉर्ब करके मरकरी उस वाल्व के अंदर एक्सपेंड होती है और एक्सपेंड होने के बाद कितना टेम्परेचर है वो हम पता करते हैं। तो टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए एक आपका थर्मामीटर है, एक बीमेटलिक थर्मामीटर है, एक आरटीडी है और इसके बाद थर्मोकपल्स हैं। तो कई प्रकार के इंस्ट्रूमेंट हैं जो कि हम टेम्परेचर को मापने में उपयोग करते हैं। थर्ड है आपका वेंचुरीमीटर। वेंचुरीमीटर आप अक्सर देखते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर कि फ्लूइड्स के जो फ्लो मेजरमेंट है जिसको हम डिस्चार्ज बोलते हैं उसको हम मेजर करते हैं वेंचुरीमीटर से। किसी भी पाइप से, किसी भी एसी के पाइप से रेफ्रिजरेंट फ्लो हो रहा है या कोई फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो ये किस रेट से फ्लो हो रहा है इसको मापने के लिए हम बेसिकली वेंचुरीमीटर का यूज करते हैं। तो ये एनर्जी मीटर के नाम से भी हम बोल सकते हैं। इसके बाद है पिटोट ट्यूब। अब इसमें पिटोट ट्यूब से हम डक्ट की एयर वेलोसिटी को मेजर करते हैं या फ्लूइड की वेलोसिटी को मेजर करते हैं, जो कि आपकी होती है under root two G H, V into C V into under root two G H. इससे हम क्या करते हैं, पिटोट ट्यूब से वेलोसिटी को या डक्ट में एयर की वेलोसिटी को मेजर करते हैं। Tachometer, tachometer used for measuring rotating speed, means जो हमारी कोई भी शाफ्ट है, शाफ्ट रोटेट कर रही है तो शाफ्ट किस आरपीएम से रिवॉल्यूशन पर मिनट रोटेट कर रही है उसको मेजर करने के लिए हम जनरली अपनी लैब्स वगैरह में टैकोमीटर्स का यूज करते हैं। एनेमोमीटर, एनेमोमीटर का उपयोग किया जाता है विंड की स्पीड एंड डायरेक्शन का पता लगाने के लिए। तो all these instruments are mechanical instruments, इनको हम मैकेनिकल instruments के नाम से जानते हैं। इसके बाद जो आपके इंस्ट्रूमेंट एनर्जी ऑडिटिंग में यूज होते हैं वो है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट। इलेक्ट्रिकल में सबसे पहले आपका है एमीटर। एमीटर आप लोग सभी जानते हैं, एमीटर का उपयोग हम करंट को मेजरमेंट के लिए करते हैं, करंट को मेजर करते हैं किसकी हेल्प से, एमीटर की। इसके बाद हम वोल्ट मीटर्स की बात करें तो वोल्ट मीटर से हम वोल्टेज को मापते हैं कि वोल्टेज आपका कितना है, किस रेट से आपकी जो करंट है वो फ्लो हो रही है, कितना वोल्टेज आ रहा है, या वोल्टेज को प्रॉपर मेंटेन के लिए भी हम वोल्ट मीटर्स का उपयोग करते हैं। फ्रिक्वेंसी मीटर्स का उपयोग फ्रिक्वेंसी मेजर करने के लिए या पावर सप्लाई की जो फ्रिक्वेंसी है उसको मापने में किया जाता है। इसके बाद आप लक्स मीटर की बात करें तो लक्स मीटर का उपयोग हम इल्यूमिनेशंस लेवल को जांचने के लिए या चेक करने के लिए करते हैं कि जैसे कि आपकी कोई भी लाइट आ रही है, आपका मान लो बल्ब है, इससे कितने इल्यूमिनेशन से कितनी एनर्जी आपकी है जो कि प्रोड्यूस हो रही है। तो दीज इंस्ट्रूमेंट भी use in energy audit. Energy audit में हम इन instruments का यूज करते हैं और इनसे संबंधित और भी कई डिजिटल वोल्ट मीटर्स भी आता है, डिजिटल प्रेशर गेज भी आता है, टेकोमीटर्स भी आता है। आजकल नए नए मेजरिंग instruments हैं जो कि आपके एनर्जी ऑडिटिंग में उपयोग किए जाते हैं। तो इसका डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन और सिंपल सिंपल से कुछ डायग्राम्स हैं। यदि ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको अपने से सिंपल सिंपल डायग्राम्स यूज करना है, बनाना है और उसके थ्रू इसको एक्सप्लेन करना है। यहाँ पे आपको एक ओवरव्यू आज के वीडियो में मैं Energy audit instruments के ऊपर दे रहा हूँ, जिससे आपको हेल्प मिलेगी कि आपको नेम्स याद रहेंगे कि भैया कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं जो एनर्जी ऑडिटिंग में उपयोग किए जाते हैं। थर्मामीटर का एक छोटा सा ब्लॉक डायग्राम ड्रा करके आप थर्मामीटर दिखा दोगे। प्रेशर गेज आपने बेसिक मैकेनिकल में भी पढ़ा हुआ है, इसके बाद आपने और भी हायर सेमेस्टर्स में देखा होगा। तो प्रेशर गेज में बर्डन टिप प्रेशर गेज है जो कि आप जनरली यूज करते हो। मैनोमीटर्स भी आपने फ्लूइड मैकेनिक्स में देखा है, मैनोमीटर से भी हम प्रेशर को मेजर करते हैं। और तो इसके अलावा <clears throat> आपका जो वेंचुरीमीटर है, वेंचुरीमीटर में भी एक कन्वर्जेंट पार्ट होता है, एक डाइवर्जेंट होता है, एक थ्रॉट होता है। तो वेंचुरीमीटर भी आप दिखा सकते हो। तो जो instruments हैं, इन सभी instruments की हेल्प से हम एनर्जी की ऑडिटिंग करते हैं, क्योंकि एनर्जी का जनरेशन, एनर्जी लॉसेस और एनर्जी का कंजप्शन, ये तीनों निकालेंगे और इसका पूरा ऑडिटिंग करेंगे तो नेक्स्ट ईयर जो हमारी जनरेशन, लॉसेस एंड कंजप्शन होगा उसका हम पता लगा सकते हैं कि कितनी एनर्जी प्रीवियस ईयर हमारी कंज्यूम हुई थी और कितनी उत्पन्न हुई थी और इस साल इसमें क्या इजाफा या क्या इंक्रीमेंट हुआ है, कितना हम प्रोग्रेस किए हैं या कितना एनर्जी कंजप्शन है जो कि बढ़ गया है। ये सारी चीजें जब हम ऑडिट करते हैं तभी हमको पता चलती हैं। ओके दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.